Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया का एपिसोड 17 स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसका नाम है Persian and Greek invasions in India. Magadh की हमने बात कर ली थी, Haryanka dynasty, Shushanka dynasty and Nanda dynasty. फिर हम नंदा डायनास्टी में हमने देखा कि धनानंदा लास्ट रूलर थे और इनके टाइम पे ही अलेक्जेंडर आए थे। तो आज हम वही Persian और Greek invasions की बात करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग एपिसोड होगा, शायद अब तक का सबसे बेस्ट एपिसोड होगा। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, हमारे सभी NCERT सब्जेक्ट्स के लिए टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में कोर्सेज आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये महाजनपदा दे 16 महाजनपदा आप मैप में देख सकते हैं, जिसमें फेमस है वजह मगध, अंगा, अवंती, मत्स्य, शौरसेना, कुरु, पांचाल, काशी, कौशल। ठीक है, तो ये आपको आर्केमेनिड एम्पायर भी दिख रहा होगा। ठीक है, ये गंधारा। हम्म, अब Persian इन्वेजन ऑफ इंडिया पढ़ते हैं। देखो ये ध्यान रखना कि पर्शिया ईरान को ही कहते हैं, आज का मॉडर्न डे ईरान ही है पर्शिया। वहाँ पे आर्केमिड आर्केमेनिड एम्पायर था एंशिएंट ईरान में, और जो फाउंडर थे इस आर्केमेनिड एम्पायर के वो थे साइरस। साइरस आए इंडिया में नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंट में साढ़े पाँच सौ बीसी में। उस टाइम छोटे छोटे स्मॉल किंगडम्स थे, गंधर, कंबोजा, मद्रा, जो एक दूसरे से लड़ रहे थे। और बिंबिसारा उस टाइम पे रूल कर रहे थे हर्यंका डायनास्टी के जो फाउंडर थे। बिंदिसा बिंबिसारा मगध पे रूल कर रहे थे, उधर छोटे छोटे एम्पायर्स थे वेस्टर्न साइड, और साइरस आ गए थे। साइरस ने बिल्कुल सफलता प्राप्त कर ली, जो Persian कंट्रोल में सारे के सारे वो जो इंदस के वेस्ट में जितनी भी ट्राइब्स हैं सबको कंट्रोल में वे ले आए और अपने एम्पायर में शामिल कर लिया गया। अच्छा, इन्होंने पंजाब और सिंध को अनेक्स कर लिया। किन्होंने? साइरस के ग्रैंडसन दारियस फर्स्ट ने। ये ध्यान रखिएगा, साइरस के जो ग्रैंडसन थे दारियस फर्स्ट, इसने पंजाब और सिंध को अनेक्स कर लिया। तो प्रॉपर जो अगर मैं टेरिटरी अनेक्स करने की बात बोलूँ तो वो दारियस फर्स्ट ने जो है अनेक्स किया था। अच्छा, दारियस का बेटा था जेरेसस, वो आगे नहीं पढ़ पाया क्योंकि ग्रीक से लड़ाई शुरू हो गई और ग्रीक्स के लड़ाई में उसने भारतीय जो कैवलरी इन्फेंट्री सेना की भी मदद ली। अब Persian इन्वेजन की मैंने बात कर ली आपको, राजाओं की मैंने बात कर ली, कैसे उन्होंने किस तरीके से लड़ा और कैसे वे टेरिटरी अपने एम्पायर में ले गए।
इफ़ेक्ट क्या हुआ इनका? देखिए ट्रेड तो बढ़ता ही, क्योंकि जब रूट्स खुल गए, जब लोग सेना वहाँ एक दूसरे के है तो ट्रेड बढ़ता है और नई स्क्रिप्ट आती है, खरतोशी स्क्रिप्ट आई, खासकर नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में पर्शियंस लेके आए, ईरानियंस, खरतोशी स्क्रिप्ट। और खरतोशी स्क्रिप्ट जो है वो राइट टू लेफ्ट में लिखी जाती है, ये ध्यान रखिएगा। और आर्मेनियक स्क्रिप्ट से डिराइव की गई है इसको। अशोका ने भी कुछ अपने स्क्रिप्शन खरतोशी स्क्रिप्ट में नॉर्थ वेस्टर्न साइड में राइट किए थे, ठीक है। तो अग, मैं अगर इफ़ेक्ट्स की बात करूँ और उसके बाद अगर मैं अलेक्जेंडर की बात करूँ, यानी कि मैं Greek invasion ऑफ इंडिया की बात करूँ, तो मैं आपको बता चुका हूँ किस तरीके से साइरस के बाद जो है वो दारियस, ये देखिए दारियस आए, ठीक, दारियस फर्स्ट, फिर दारियस फर्स्ट के बाद जो है जेरेक्सेस आए। जेरेक्सेस आगे नहीं बढ़ पाए क्योंकि ग्रीक से लड़ाई शुरू हो गई थी। तो हमने ये देखा कि जो अलेक्जेंडर है, मैसेडोनिया के जो राजा थे फिलिप, उनके बेटे थे, मैसेडोनिया उस टाइम के ग्रीस को कहते थे। अब इनकी और पर्शिया की बनती नहीं थी पर्शियंस की, तो ये इन्होंने जो है, जो अलेक्जेंडर जो ग्रीक थे, मैसेडोनियन थे, इनसे लड़ाई शुरू कर दी। तो ईरान और इराक को जो है कंक्वायर कर लिया। अब आगे इंडिया की तरफ बढ़ते चले गए नॉर्थ वेस्टर्न में। मैं आपको मैप बता देता हूँ, ये देखिए, ये अलेक्जेंडर द ग्रेट यहाँ से होते हुए आए और सारा इन्होंने जो है कॉन्क्वायर करते हुए इराक, ईरान सब कॉन्क्वायर करते हुए इन्होंने यहाँ पे नॉर्थ वेस्टर्न साइड में अपना जो है प्रभुत्व जमा लिया। यहाँ से आप देखेंगे तो ये जो है आगे नहीं बढ़े और यहाँ से लौट के वापस चले गए। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए आप अच्छे से, मैसेडोनिया से आए, एशिया माइनर को कॉन्क्वायर किया, फिर ईरान और इराक को कॉन्क्वायर किया, फिर यहाँ से वे वापस आ गए और यहाँ पे बेबीलोन में वे आ गए और यहाँ पे उनकी जो है अकस्मात मौत हो गई, वो किसी बीमारी से ग्रस्त हो गए और इनके इससे आगे वे नहीं बढ़ पाए। तो इस तरीके से ये जो है रूट आप देख सकते हैं। अब जैसा कि मैंने बताया किस तरीके से उन्होंने इंडिया की तरफ जो है वो मार्च करना शुरू कर दिए। पर्शिया इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया, जो ऑलरेडी Persian किंग राज कर रहे थे दारियस थर्ड, उनसे बैटल ऑफ अरबेला हुआ और अब जो टेरिटरी है वापस ले लिया, नेक्स्ट कर ली कि हाँ हमें दे दो, ठीक। अब इसमें मैप में अब अलेक्जेंडर ईरान इराक तक आ गए तो उनने सुना था कि भारत काफ़ी अमीर देश है और दुनिया को अलेक्जेंडर वैसे भी कॉन्क्वायर करना चाहता था, क्योंकि उसको इतना पता था कि भारत से उधर ओशियन है ईस्ट साइड, तो यानी धरती दुनिया उसके लिए वहीं ख़त्म हो गई, यानी वो पूरी दुनिया को जीतने वाला है अगर भारत को जीत लेता तो।
लेकिन इसका सपना जो है पूरा नहीं हो पाया, वो पढ़ेंगे हम। नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में जब वो आया तो कुछ रूलर्स राज कर रहे थे, यूनिटी नहीं थी लेकिन स्ट्रॉन्ग काफ़ी थे वे रूलर्स, जैसे तक्षशिला के अम्भी और जो झेलम का जो रीजन है वहाँ पे पोरस, अभी मैं बताऊंगा आपको। देखो अम्भी जो थे तक्षशिला के, उन्होंने तो बिना लड़े ही हार मान ली। अलेक्जेंडर ने वहाँ से चुनौती भेजी, चैलेंज किया और यहीं पे अम्भी ने हार मान ली, सॉवरेनिटी एक्सेप्ट कर ली कि हाँ Alexander you are my king, और यहाँ पे उन्होंने जो है हार मान ली। अब आगे जो इनका दुश्मन था अलेक्जेंडर था, वो का पोरस। अब मैं आपको बता देता हूँ एक बार, अलेक्जेंडर यहाँ से आ रहा था, एश मतलब इन्होंने जो है इधर कब्जा करते हुए एनेक्स करते टेरिटरीज यहाँ तक ही आया। अब यहाँ पे आपको जो हेडप्सिस दिख रहा है, हेडप्सिस ये बेसिकली झेलम का एंशिएंट नाम है, हेडप्सिस, ठीक है, झेलम का। यहाँ पे मैंने आपको कहा कि पोरस का राज था, ठीक है, तक्षशिला तो ऑलरेडी अनेक्स कर लिया, वो तो हार मान गए बिना लड़ी। यहाँ पे पोरस का राज था, ठीक है, झेलम, और यहाँ पे ब्यास नदी थी। हम्म, तो यहाँ पे जो है पोरस की और अलेक्जेंडर की लड़ाई हुई थी। अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाने वाला हूँ। जब तक्षशिला का रूलर अम्भी अलेक्जेंडर की तरफ से हार मान, अलेक्जेंडर के सामने हार मान गया, तब अलेक्जेंडर ने तक्षशिला में रहते हुए पोरस को चुनौती भेजी कि जैसे तक्षशिला के रूलर ने हार मान ली, या तो आप वैसा कर लो या लड़ो। पोरस ने सीधा सीधा जवाब दे दिया, मैं लड़ूंगा। ठीक है भैया, अलेक्जेंडर बोले ठीक है लड़ लो। अलेक्जेंडर गए झेलम के पास, तो इस तरफ तो अलेक्जेंडर थे और उस तरफ जो है पोरस की आर्मी थी। ग्रीक रिकॉर्ड्स ऐसे कहते हैं कि उन अलेक्जेंडर की सेना को पता था कि पोरस के वहाँ पे लाखों सैनिक, हजारों घोड़े और हजारों हाथी थे, जबकि अलेक्जेंडर के पास घोड़े ही घोड़े थे। तो पहली बात तो आर्मी वैसे ही डर गई, दूसरी बात जल्दी से झेलम क्रॉस भी नहीं हो पाई, क्योंकि ग्रीक राइटर्स ऐसे मैं जब पढ़ रहा था इस लेक्चर के पहले से रिसर्च कर रहा था, तो मैंने ग्रीक राइटर्स की बहुत सारे जो है वो एग्जैप्ट्स पढ़े, तो उनमें कुछ इस तरह की डिस्क्रिप्शन थी कि फ़्लो इतना तेज़ था पानी का कि कोई घोड़ा हाथी कुछ भी अगर कुछ भी वहाँ पे होता तो वो उस फ्लो के साथ बह जाता, कोई टिक नहीं पाता। अलेक्जेंडर ने धैर्य रखा और थोड़े दिन रुकी और उसने ऐसी जगह ढूंढी जहाँ पे फ्लो कम था।
वहाँ से पहली बात तो सेना तो वहीं डर गई थी देख के कि जब उन्होंने उनको पहले से पता था कि पोरस के पास इतने सैनिक है, लेकिन क्या करें, लड़ना पड़ता, चुनौती दे दी तो लड़े भाई साहब, नदी क्रॉस करके गए। तो इस तरह जो है यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन है कि पोरस की सेना इस तरह खड़ी थी। ये तो एक ऐसे मान लीजिए कि एक स्मॉल चीज़ हो गई, क्योंकि लाखों में पोरस की सेना थी और हजारों हाथी थे, और डिस्क्रिप्शन इस तरीके से है कि हाथी आगे खड़े कर रखे थे उन्होंने और घोड़े बहुत पीछे खड़े थे, और इस तरीके से थे कि हाथी जो है सबको चकनाचूर कर देते। लेकिन अलेक्जेंडर टैक्टिक इस्तेमाल करते हुए जो है हमला शुरू किया। और ऐसे भी कहते हैं कि यहाँ पे जो पोरस के जो सैनिक थे, जैसे बो होती है ना, बो और एरो, धनुष बाण, तो धनुष जमीन पे टिका के रखते थे और एरो जो है वो पीछे लेके, तीर बाण पीछे लेके और ऐसा छोड़ते थे। और वो ग्रीक राइटर्स कह रहे हैं, सोचो, वो ऐसा कहते थे कि उनका छूटा हुआ तीर ना कोई शील्ड तोड़ सकती थी, ना वो जो सीने पे लगा हुआ कवच तोड़ सकता, रोक सकता था, वो सीधे जाके अपने निशाने पे लगता था और उसको कोई रोक नहीं सकता था, अभेद है वो। तो इस तरह के डिस्क्रिप्शंस थे। पोरस खुद अपने एक हाथी पे था और वो हाथी जो है सबको उठा के फेंक रहा था। फिर भी अलेक्जेंडर ने लड़ाई शुरू की और अलेक्जेंडर ने टैक्टिक अपनाते हुए पोरस को घेर लिया। पोरस को घेर लिया, पोरस हार, पोरस से लड़ाई हुई, पोरस हार गए, बहुत बहादुरी से हारे। पोरस ने, पोरस के पास, अब ऐसा कहते हैं कि अलेक्जेंडर गए पोरस के पास जाके बोले कि बताओ तुम्हारे साथ क्या किया जाए। तो पोरस कहते हैं कि अलेक्जेंडर मेरे साथ वही करो जो एक राजा राजा के साथ करता है। हालांकि इन बातों पे थोड़ा सा डाउट है, लेकिन वहाँ की अगर सीन देखे, क्योंकि देखो पूरे दिन के आधे आठ घंटे लड़ाई चल रही थी, आठ घंटे में भी ये पता नहीं चल रहा था जीतेगा कौन, इतनी बहादुरी से पोरस लड़ रहे थे। और बात यह है कि अलेक्जेंडर ने पोरस हार रहे थे तो पोरस को वो मारना नहीं चाहते थे, इतना बेहतरीन योद्धा देख के वो खुद चौंक गए थे। तो उन्होंने कुछ मैसेंजर्स भिजवाए पोरस को रोकने के लिए कि रुक जाओ। जो मैसेंजर्स गए जिनको पोरस ने उनके ऊपर हमला करने की कोशिश की। लास्ट में एक पोरस का फ्रेंड गया अलेक्जेंडर की तरफ से और मनाने की कोशिश की। तो पोरस जो है वे ठीक है, पोरस से इम्प्रेस होकर अलेक्जेंडर ने उनको वापस अपनी टेरिटरी दे दी, ठीक है हम तुम्हारी टेरिटरी अनेक्स नहीं करेंगे। और इस बैटल को कहते हैं बैटल ऑफ हाइडेप्सिस। हाइडेप्सिस झेलम का एंशिएंट नाम है। झेलम पोरस हार चुके थे, लेकिन पोरस की बहादुरी देख के अलेक्जेंडर ने जो हमको वापस अपनी टेरिटरी दे दी, अनेक्स नहीं किया, ठीक है, दे दी वापस। अब अलेक्जेंडर आगे बढ़े, आगे व्यास नदी आई। अब व्यास जब नदी आई, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो ब्यास नदी आई इस साइड, उसका फ्लो भी उतना ही तेज़ था। यहाँ पे अलेक्जेंडर के सैनिक हार मान गए। उन्होंने कहा कि नहीं, अब आगे नहीं बढ़ सकते हम, क्योंकि वो लगातार पता नहीं कितने सालों से लड़ रहा था, कहाँ से उनको लेके आया था, कहाँ तक आ गया था, वापस जाने का नाम भी नहीं ले रहा था। ऊपर से पोरस की लड़ाई उन्होंने देख ली, जिनमें पोरस हार तो गया, पर उनको पता चल गया था कि अभी तो हम इंडिया में प्रॉपर एंटर भी नहीं हुए। ठीक है भैया, तो यहाँ पे उनको एक चीज़ और पता थी कि आगे धनानंद बैठा है। उनको ये चीज़ पता थी कि पोरस तो हार गया, लेकिन पोरस का भी जो सबसे बड़ा, अगर मैं बात करूँ किंग उस टाइम का, तो वो धनानंद, उसके पास तो हज़ारों हाथी, लाखों, पता नहीं कितने, तो मतलब ऐसा कहते हैं कि पूछो मत, मतलब खुद जो है वो वहाँ के सैनिक डर गए थे कि उससे हम लड़ेंगे कैसे। हार मान गए, रिवोल्ट करके अलेक्जेंडर के खिलाफ। तो अलेक्जेंडर ने स्टेटमेंट भी दी थी कि मैं अपने सैनिकों से खुद से हार गया। तो इस तरह की बातें हुई और वो वापस लौट गया डर के मारे, लड़ा नहीं। अब अलेक्जेंडर नहीं लड़ा, यहाँ से गया। अब इसने जो है यहाँ पे आया इंदस, यहाँ पे जाते जाते भी इसने कुछ राजाओं को उखाड़ फेंका और अपने गवर्नर एस्टेब्लिश करता चला गया। यहाँ से गया, वापस चले गया और बेबीलोन की तरफ चले गया। वहाँ पे मैंने उसको कहा कि उसके साथ क्या हुआ। जाते जाते इसने जो है, मैंने कहा आपको कि किस तरीके से उसने जो है बीएस क्रॉस नहीं कर पाया और आर्मी थक गई थी, अलेक्जेंडर वापस चले गया और फिर जो है उसकी मृत्यु के बाद ग्रीक एम्पायर वैसे जो है बट गया। तो अलेक्जेंडर ने, अलेक्जेंडर गया और साथ में अपने कुछ जनरल्स को छोड़ गया कि जो रीजन उसने डिफीट किए हैं, जो उसके अंदर आ गए, जो उसकी सॉवरेनिटी मानते हैं, उसमें उसके गवर्नर बैठा दिया। तो एक था वहाँ पे सेलेकस निकेटर, जिस, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य ने उसे हरा दिया था और उसके बदले में इसने 500 हाथी अलेक्जेंडर को, वो चंद्रगुप्त मौर्य को दिए थे। पढ़ेंगे आगे, लेकिन ये सेलेक्टस निकेटस जो है ये बहुत तो फेमस उस टाइम का गवर्नर था और पढ़ेंगे इसके आगे। लास्ट गवर्नर की बात करूँ तो वो ईडोमस था अलेक्जेंडर का। अच्छा, इफेक्ट्स की बात करूँ तो पॉलिटिकल यूनिफिकेशन बढ़ गया। आप कह सकते हो कि मौर्य का राइज जो हुआ वो अलेक्जेंडर की वजह से हुआ, क्योंकि अलेक्जेंडर ने जो ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग जो रूलर्स थे उनको हरा दिया, तो वो दब गए, तो मौर्य इधर से निकल के जो इन्फ्लुएंशियल हो गए। क्योंकि अब इन्वेजन के बाद डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो गया इंडिया और ग्रीस में, तो ट्रेड बढ़ गया। इंडो ग्रीक रूलर्स धीरे धीरे जो है नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में आते गए। इंडियन आर्ट में भी गंधारा स्कूल ऑफ आर्ट में देखेंगे कि जो है इंडो ग्रीक का इन्फ्लुएंस था, और जो बुद्धा की जो मूर्तियां हैं, जो उनके एक्सप्रेशंस हैं, वो बिल्कुल उन पे ग्रीक इन्फ्लुएंस था। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे Persian और Greek invasion भारत में हुआ। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, God bless you all.